विल से अपने आप को कंट्रोल कर पाना इम्पॉसिबल है। तो ZENOGA कहती है अगर आपने विल पावर यूज़ किया, जितना भी थोड़ा बहुत कंट्रोल है वो भी खत्म हो जाएगा। अगर आप अपने आप को रेगुलेट या कंट्रोल करना ही चाहते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ZENYOGA चैलेंज 2022 में। आज मैं जो आपसे शेयर करने वाला हूं, एक तो ये है कि ZENYOGA कोर में क्या है। कोर मतलब हर चीज़ का ना एक एसेंस होता है, because Zen Yoga is equal to Patanjali and Bhagavad Gita. तो कृष्ण या पतंजलि क्या एग्जैक्टली कराना चाहते हैं हमसे, एक तो ये समझ में आएगा। और अगर ये चीज़ हम नहीं समझते हैं तो हम उस रास्ते पे चले जाते हैं जिसको अंग्रेज़ों ने कहा है परवर्जन। परवर्जन मतलब उसमें बहुत सी चीज़ें आती हैं, सेक्सुअल परवर्जन, एडिक्शन के परवर्जन, बिहेवियर के परवर्जन। तो वो क्यों होता है और कैसे आप उसको ओवरकम कर सकते हैं, ये हम लोग आज सीखेंगे। कल के वीडियो में हमने पढ़ा था कि किस तरह से बाहर से इंपल्स आती है, उसको बोलते हैं कोडेड इंपल्स। क्या बोलते हैं?
कोडेड
कोडेड इंपल्स। और उसको हमारा दिमाग क्या करता है? डिकोड करता है।
डिकोड करता है।
अच्छा, एक बार अगर किसी चीज़ को डिकोड कर लेता है तो हमारे दिमाग को लगता है उसने सही डिकोड किया है, और फिर उस डिकोडेड मैसेज को वो हमेशा हमेशा के लिए पकड़ लेता है, चाहे वो करेक्ट नॉलेज हो या इनकरेक्ट नॉलेज हो,
हम्म, हम्म, हम्म,
चाहे स्लीप हो, चाहे इमेजिनेशन हो, चाहे मेमोरी हो।
हाँ,
हम किसी की बात सुनते हैं, मैसेज कोडेड इंपल्स आई हमारे पास, और उसको सुनते ही मेरे दिमाग में अगर कोई मेमोरी ट्रिगर हो गई तो हम उसको सुनना बंद कर देते हैं, उसी मेमोरी को मान लेते हैं, अरे ये तो वही बात बोल रहा है। और यहाँ पर एक बहुत बड़ी चीज़ मिस हो जाती है। हर मोमेंट पे ये पूरा का पूरा कॉस्मस, पूरा का पूरा ब्रह्मांड हमको मैसेज भेज रहा है। हमने देखा था किस तरह से जब हम कुछ खाते हैं तो हमारे ब्रेन में जाकर के कोडेड इंपल्स डिकोड होना चाहता है।
हाँ,
कुछ देखते हैं, कुछ सुनते हैं, ये सब तो है ही, इसके अलावा मैग्नेटिक इंपल्स आ रहा है, कॉस्मिक इंपल्स आ रहा है, लेकिन हम उसको रिसीव नहीं कर पाते।
हम्म,
हम लोग जो ये सोचते हैं ना कि हम फिक्स्ड एंटिटीज हैं, इसी की वजह से हम रियलिटी को पकड़ नहीं पाते।
हम्म,
हम एक्चुअली अपने आप को फिक्स्ड एंटिटीज बनाते हैं। अब सुनिए ध्यान से तो समझ में आएगा। ZENOGA कहती है हम सबका अपना एक एपेटाइट है। जैसे भूख लगती है तो एक अमाउंट ऑफ फूड हम खाते हैं तब जाके पेट भरता है, उससे कम खाएंगे तो भूखे रह जाएंगे, उससे ज़्यादा खाएंगे तो पेट ओवरफिल हो जाएगा। तो एक तरफ हमको खाने का एपेटाइट है, ऐसे ही हमारा इमोशनल, मेंटल और सेक्सुअल एपेटाइट भी है। अगर एक इंसान को राइट इमोशंस नहीं मिले बचपन से, प्यार, कंपैशन, तो भी उसको अंदर से खालीपन महसूस होगा। अगर एक आदमी को मेंटल एपेटाइट नहीं मिला, व्हाट इज मेंटल एपेटाइट? आप दुनिया को देख रहे हैं लेकिन समझ नहीं पा रहे हैं। जब समझ नहीं पा रहे हैं तो आप कंफ्यूज्ड होते जा रहे हैं। अभी कोई मुझसे पूछ रहा था कि सर अमीर बनने का क्या सीक्रेट है, और वो आदमी के पास अपने खुद के कम से कम 20 लाख रुपए अकाउंट में होंगे। तो मैंने कहा तुम कोशिश ये करो कि उस 20 लाख को बचाना सीखो, बिकॉज अगर तुम खाली बैठे हो और कुछ सीख नहीं रहे हो तो वो जीरो नहीं है, वो माइनस है। वो आदमी मुझे बाद में बताता है कि सर पिछले एक साल में मैंने अपने 20 लाख रुपए खुआ दिए, आप सही कह रहे हैं। What do you mean by minus? हमारा ब्रेन कंफ्यूज्ड है और कंफ्यूजन में वो ऐसे एक्टिविटीज करता है जो उसको खुद के लिए नुकसानदायक होता है। इसलिए मैं कहता हूं एक आदमी के पास मेंटल एपेटाइट है। We all are searching for insights and correct knowledge. This is our mental appetite. आजकल यूट्यूब पे ढेर सारा वीडियोस चलता है, लेकिन बहुत कम ऐसे वीडियोस होते हैं जो हमको एम्पावर्ड फील कराते हैं, नॉलेजेबल, इंटेलिजेंट, और खाली फील नहीं कराते, वो एक्चुअली हमको नॉलेजेबल बनाते हैं। अभी इसके पहले का वीडियो हमने क्या बनाया कि किस तरह से दुनिया में जो पैशन वर्ड बड़ा फेमस हो गया है कि एक बच्चा अपना पैशन खोजता है, वो बकवास बात है। खैर दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो देखना है तो हमारे DEEP KNOWLEDGE 2 पे देखिएगा, अभी बहुत जल्दी आ जाएगा। बट उस, उस वीडियो से हमें क्या मिला? एक मेंटल एपेटाइट मिली, और इसी के साथ साथ हमारी अपनी एक सेक्सुअल एपेटाइट भी है। जब बच्चे के अंदर में सेक्सुअल डेवलपमेंट हो जाता है तो उसके बाद, और ये सारी की सारी एपेटाइट्स कैसे हम भरते हैं? बाहर से इंपल्स आती है। ऐसा समझ लीजिए जैसे पेट है, ऐसे ही हमारा ई सेंटर है, आई सेंटर है, एस सेंटर है, उन सबका अपना पेट है और वहां जाकर के इंपल्स उसकी खुराक पूरी करते रहते हैं। हम वीडियोस देखते हैं, किताबें पढ़ते हैं, लोगों से बात करते हैं, शॉर्ट्स देखते हैं, लॉन्ग देखते हैं, वो सब के सब या तो हमारे पेट को भर रही है, या तो इमोशंस को, या तो mind को, या मतलब या तो, या तो आई सेंटर को, या तो एस सेंटर को भर रही है। ये चीज़ मेरे लिए बहुत नई थी। खाने में हम बहुत केयरफुल होते हैं, साफ सुथरा खाते हैं, और जो आदमी केयरफुल नहीं होता वो बीमारियों को इन्वाइट करता है। मतलब साफ सुथरा ताज़ा बासी वो तो ऑलमोस्ट जानवर भी कर लेता है। अगर बहुत खराब खाना हो तो जानवर भी नहीं खाता।
लेकिन आदमी तो उसके भी एक कदम आगे जाना चाहिए, उसको हेल्दी खाना खाना चाहिए और खाता भी है। लेकिन जैसे आप खाने के साथ बहुत केयरफुल हैं, और खाने के साथ तो हो सकता है आपको नहीं पता, तो आपकी मदर, आपके पेरेंट्स डिसाइड कर सकते हैं कि आपको ये खाना चाहिए नहीं खाना चाहिए, लेकिन यहाँ तो सारा का सारा खाना आप खुद ही खाते हैं। इसलिए you have to be extra careful अपने इमोशनल, इंटेलेक्ट और सेक्स फूड के लिए। यहाँ पर एक बात मुझे कहनी है, बहुत से लोगों को मैं जानता हूँ जो सेक्स के प्रति, जैसे आजकल नो फैप चला है, अगर आप सेक्स का वीडियोस खोजेंगे हाउ टू ओवरकम सेक्स, तो आपको बाढ़ मिलेगी। तो एक तरफ वो लोग हैं जो सेक्स के साथ खास तौर से बहुत ज़्यादा इंडल्ज होते हैं, और वहीं पर उसका ऑपोजिट है जो लोग डिनायल करते हैं कि हम देखेंगे भी नहीं उस तरफ। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। मॉडरेशन तो चाहिए, मॉडरेशन मतलब बहुत संभाल संभाल के आपको अपनी sexual food, mental food, emotional food खानी है, लेकिन साथ ही साथ डिनायल प्रैक्टिस में नहीं जाना है। जब मैं बचपन में ओशो को सुनता था तो मैं ओवर इंडल्जेंट हो गया। मुझे लगता था कोई बात नहीं, सेक्स करो, किसी के साथ भी करो, कोई गलत नहीं है। लेकिन बहुत से ऐसे लोग थे जो सेक्स के नाम से ही चिढ़ते थे, उनके सामने आप खड़े होकर बात नहीं कर सकते सेक्स की। इनफैक्ट ऐसे लोगों की अपनी खुद की रिलेशनशिप खराब रहती थी। मैं देखता था आए दिन लड़ाइयाँ होती थी हस्बैंड वाइफ्स की। तो ये डिनायल प्रैक्टिस है कि शादीशुदा लाइफ में सेक्स तो कर रहे हैं लेकिन सेक्स को हेट कर रहे हैं। ZENOGA कहती है सेक्स के और इमोशनल इम्पल्स को रिसीव करने का एक तरीका है। ये मुझे ZENOGA के साथ ही पता चला। आप कोई चीज़ पढ़ रहे हैं तो मेंटली खा रहे हैं, किसी से बात कर रहे हैं, मजाक कर रहे हैं, या कोई इमोशनल एक्सपीरियंस शेयर हो रहा है तो आप इमोशनली कुछ खा रहे हैं। और जब आप ऑब्वियसली रिलेशनशिप में हैं अपनी वाइफ के साथ तो आप सेक्सुअली कुछ खा रहे हैं। तो जैसे आप पेट के साथ बहुत केयरफुली चेक करते हैं कि पेट भरा कि नहीं, ऐसे ही हम कर सकते हैं अपने इमोशंस को, अपने इंटेलिजेंस को और अपने एस सेंटर को चेक कर सकते हैं कि ये सेटिस्फाई हो रहा है या ओवर इंडल्जेंट हो रहा है। आपने एक निवाला खाया, दो निवाला खाया, अगर स्वादिष्ट खाना है तो ज़्यादा खा लेंगे। ऐसे ही जब हम इमोशंस को खाना शुरू करते हैं तो जैसे एक आदमी जो बेहोश होता है वो खाना ज़्यादा खा लेता है, ऐसे ही एक आदमी जो बेहोश होता है वो ज़्यादा इमोशनल हो जाता है। ऐसे लोग अक्सर ऐसी बातें बोल देते हैं, ऐसे प्रॉमिसेस कर देते हैं जो बाद में पछताते हैं। और ऐसे लोग जब पढ़ाई करते हैं, मतलब नॉलेज इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं, उनके दिमाग में इतना ज़्यादा थॉट्स इकट्ठा हो जाता है कि एक नॉलेज दूसरे नॉलेज को काटता रहता है, शाब्दिक नॉलेज इकट्ठा हो जाता है। उसको बोलते हैं over indulgence in knowledge, books, theories, practices नहीं हो पाती उससे।
और ऑब्वियसली जब आदमी सेक्स में ओवर इंटेलिजेंट हो जाता है तो कमज़ोर महसूस करता है। तो इसको कैसे आप रोक सकते हैं? हमारे ब्रेन में कैपेसिटी है कि जब आप अपनी खुराक ले रहे हैं, थॉट्स की, इमोशंस की और सेक्स की, यू कैन सेंस इट. शुरुआत आप करिए खाने से। अगर खाना खाते समय आप बहुत अवेयर हैं तो वो अवेयरनेस बाद में आपके बाकी तीनों सेंटर्स पे भी काम करेगी। और इस चीज़ को अपने mind में जब आप इमोशनल, सेक्सुअल या मेंटल फूड को ले रहे हैं, इस चीज़ में आपको स्टडी करना होगा, इसके अंदर मेथड्स अप्लाई करना पड़ेगा और इसमें एक साइंटिफिक अप्रोच होता है। You know what is scientific approach? Science बड़ी अच्छी चीज़ है। साइंस हर चीज़ को मेजर करती है, एक्सपेरिमेंट्स को रिपीट कर सकती है, उसी को साइंस बोलते हैं। मान लीजिए मैंने बोला ये फ़ोन है और इस फ़ोन का ये बटन अगर आप दबाएंगे तो ये स्क्रीन जलेगा। तो मैं एक बार दबाता हूँ जल गया, दो बार दबाता हूँ जल गया। अगर हर बार बटन दबाने से जलेगा, इसका मतलब ये प्रूव कर सकते हैं आप। तो साइंटिफिक स्टडी और अप्रोच जैसे हर जगह चाहिए, ऐसे ही आपको अपने mind में भी अप्लाई करना होगा। यही scientific approach to self evolution को एंशिएंट टाइम में योग कहा करते थे या जेन कहा करते थे, जिसको आज हम लोग क्या बोल रहे हैं, ZENYOGA या ZENOGA। और जो आदमी इसको सीख लेता है, इसको धारण कर लेता है और इसको सिखा सकता है किसी को, उसको हम बोलते हैं जेन योगी या जेनोगी। तो कैसे आप उस स्टडी को करें, इसके लिए कुछ क्वेश्चंस आपको यहाँ पर अपने ब्रेन में लिखने पड़ेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन लिखना पड़ेगा, do these impulses introduce themselves to satisfy और इरिटेट आवर एपेटाइट्स? कि जब भी मैं अपने इमोशनल, सेक्सुअल या नॉलेज का इम्पल्स लेता हूं तो मैं सेटिस्फाइड फील करता हूं या इरिटेटेड फील करता हूं। Do they enter according to our directives? जब भी मैं ये इम्पल्सेस ले रहा हूं तो जैसा मैं चाहता था ये वैसे आ रहे हैं या अपनी मर्जी से आ रहे हैं? मतलब आप मालिक हैं या वो मालिक है इम्पल्सेस। तो दो लोगों में आप किसको बोलेंगे? एक साधु है और एक असाधु है। तो साधु वो है जो साध रहा है अपने मेंटल फूड को। मुझे लगता है खाने के साथ भी एक्सपेरिमेंट इसलिए चालू हुआ होगा बिकॉज उसकी वजह से उनका मेंटल फूड को रेगुलेट कर पाते रहे होंगे लोग। एक चीज यहां पर बहुत बड़ी हुई है मेरे साथ। जब तक मैं ZENOGA के कांटेक्ट में नहीं आया था ना, तब तक मैंने हजारों बार ट्राई किया अपने आप को कंट्रोल करना थ्रू विल, जबरदस्ती, विल पावर, आत्मशक्ति। पापा लोग बोलते थे तुम कर सकते हो, मेहनती हो, और करने की कोशिश करते थे, फिर फेल हो जाते थे। ZENOGA कहती है ये मत करो, विल से अपने आप को कंट्रोल कर पाना इम्पॉसिबल है। तो ZENOGA कहती है अगर आपने विल पावर यूज़ किया, जितना भी थोड़ा बहुत कंट्रोल है वो भी खत्म हो जाएगा। अगर आप अपने आप को रेगुलेट या कंट्रोल करना ही चाहते हैं तो वो पॉसिबल हो पाएगा आप या तो जाने या तो अनजाने अपने अंदर में करेक्टिव मेथड्स को फॉलो कर रहे हैं और डिसिप्लिन्स को फॉलो कर रहे हैं। अनजाने कैसे? अगर आपका स्कूल टाइमिंग सुबह सुबह है, जल्दी उठ गए, रात को जल्दी सो गए, आपने टाइम टाइम पर खाना खा लिया, तो आपको लगेगा सब कुछ ठीक चल रहा है यार। और वहीं पर कॉन्शियसली कैसे होता है, आप जानते हैं कि मुझे टाइम से उठना पड़ेगा, टाइम से खाना पड़ेगा। तो ये करेक्टिव मेथड्स और डिसिप्लिन अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तब तो आप देखेंगे आपका ज़्यादा कंट्रोल है अपने फूड पर और इम्पल्स पर और लाइफ पे, अदरवाइज नहीं। ब्रूसली कहा करते थे कि फाइट ऐसी होनी चाहिए जैसे कि आपको एफर्ट नहीं डालना पड़ रहा है, फ्लो की तरह, वाटर की तरह, be water my friend. Zenyoga कहती है करेक्टिव मेथड्स और डिसिप्लिन आपकी हैबिट बन जानी चाहिए, और जब ऐसा होगा आप एक चीज़ एक्सपीरियंस कर रहे हैं जिसको बोलते हैं एफर्टलेस एफर्ट। लोगों को लगेगा आप बड़े डिसिप्लिन्ड हैं, लेकिन आपको कोई जोर जबरदस्ती नहीं करना पड़ रहा है, आप थक नहीं रहे उस काम को करने के लिए। इनफैक्ट आप ज़्यादा खुशी से, ज़्यादा एंजॉय करके उस काम को कर पा रहे हैं, या उसको कहते हैं एफर्टलेस कंट्रोल। हमारे पास ढेर सारी वीकनेसेस है। ये एक्सपीरियंस के बाद, बहुत ट्रायल के बाद ही पता चलेगा कि विल पावर से ये वीकनेसेस खत्म नहीं होती हैं। मेरे लिए एक सवाल था कि आखिर ये वीकनेसेस आती कहाँ से हैं? क्या बचपन से हम लोगों को भगवान ने ऐसा बनाया? नहीं, इसका ZENOGA आंसर देती है, हम लोग बचपन से ही ढेर सारे पैटर्न्स इकट्ठे करते हैं। किस चीज़ के? हैबिट्स के, चाहे खाने की हैबिट हो, ड्रिंक की हैबिट हो, सोने की हैबिट हो, चाहे सांस लेने की हैबिट हो। इसके साथ साथ हमारे इमोशनल, इंटेलेक्ट और सेक्स की भी इम्पल्स आती है और इसको हम डिकोड करते हैं अपने हिसाब से, और ये एक पैटर्न बन जाता है, एक छाप बन जाता है, एक फिक्स्ड रूटीन बन जाता है। और जब आप उसको ज़्यादा कर देते हैं, अगर आपने थोड़ा सा ज़्यादा खा लिया, जैसे आज पूड़ी बनी है तो मैंने ज़्यादा पूड़ी खा ली, तो वो इनकरेक्ट है, लेकिन वो करना आसान है। अब इस सुनने में बड़ा अजीब लगेगा, लेकिन हम चाहे पेट का, खाने का, चाहे इमोशनल, चाहे सेक्सुअल, चाहे इंटेलेक्चुअल ओवरडू करते हैं, कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही कर देते हैं, तो हमको एक विकेड प्लेजर मिलता है। इसको आप फिजिकल प्लेजर भी कह सकते हैं, एक किक मिलती है। और इसी सेंसेशन की वजह से जो आपको एक्सपीरियंस हुआ, आप उस चीज़ को फिर से रिपीट करते हैं, और जब दोबारा रिपीट करते हैं तो फिर से इनकरेक्टली करते हैं। मतलब आपने बचपन से ही अनकॉन्शियसली चीज़ों को ओवरडू किया, ज़्यादा सेक्स, ज़्यादा पढ़ना तो हम ज़्यादा करते नहीं है, बट जो कुछ भी पढ़ते हैं उसी को पढ़ाई मान लेते हैं और उसी को करते रहते हैं, ज़्यादा खाना खाते हैं और उस चीज़ को ओवरडू करते रहते हैं, ओवरडू करते रहते हैं, और हर बार करने में हमको मज़ा एक्सपीरियंस होता है। और इस चीज़ को जब बार बार करते हैं तो हमको एक रॉन्ग हैबिट बन जाता है।
तो हर चीज़ पता है आपकी एक सेंसिटिविटी होती है, और उस सेंसिटिविटी में चीज़ों को आप जब परसीव करते हैं तो शुरू में नहीं, बाद में एंजॉय करते हैं। पता है खाना खाने को तो हम सब एंजॉय करते हैं, लेकिन बहुत कम लोग हैं और बहुत टाइम के बाद हम व्रत को एंजॉय करते हैं, व्रत को, उपवास को।
कैसे?
देखिए अभी तक हमने क्या सुना है, उपवास मतलब अपने आप को टॉर्चर देना, खाना नहीं खाना। लेकिन जब आप एक हेल्दी फूड खाते हैं, जैसे आपकी अब हैबिट हो गई है फ्रूट्स खाना, अगर आपको अगले दस दिन तक फ्रूट्स मिले ही ना, खाली अनहेल्दी खाना मिले, खूब तेल वाला समोसा और कचौड़ी और ये सब चीज़ें मिले, तो आपका पेट दर्द करने लगेगा। ये इसलिए क्योंकि अब आप सेंसिटिव हो गए हैं, अब आपको फ्रूट्स में और हेल्दी खाने में एंजॉयमेंट आना शुरू कर दिया है। ये एक्चुअली सेंसिटिविटी है। और एक आदमी जो अपने आसपास की और अपने बॉडी के प्रति सेंसिटिव नहीं होता, वो धीरे-धीरे परवर्टेड हो जाता है। हमारे बॉडी के अंदर में सेल्स डेवलप होते हैं किसी भी चीज़ को एंजॉय करने के लिए। ZENOGA में तो ऐसी प्रैक्टिस है जिसमें आप अपनी आंख को मजबूत कर सकते हैं। पता है, आप अंधेरा करिए और देखिए आसपास, एकदम काले अंधेरे रूम में शुरू में आपको कुछ दिखेगा नहीं, लेकिन कुछ देर बाद कुछ कुछ दिखेगा, कुछ कुछ तो दिखेगा।
कैसे?
वो इसलिए बिकॉज आपके अंदर में जो रॉड्स एंड कोन्स हैं वो सेल्स होती हैं, स्पेसिफिक सेल्स। कुछ सेल्स हैं जो अंधेरे में अच्छे से देख पाती हैं, इसलिए तो जानवर जो नॉक्टर्नल एनिमल्स होते हैं उनको अंधेरे में दिखता है।
और
तो जो भी चीज़ें हम डेवलप करना चाहते हैं, but we have to know ना, ये चीज़ डेवलप करने लायक है। एक ऋषि अपने आप को फिजिकल बॉडी के बियॉन्ड ले जाता है, उसके प्रति सेंसिटिविटी डेवलप करता है। तो एक तरफ आप जब अनकॉन्शियसली अपने आप को भोजन देते हैं, चाहे पेट का, चाहे इमोशन का, चाहे थॉट्स का, चाहे सेक्स का, तो आपकी रॉन्ग हैबिट्स डेवलप होती है। और वहीं पर जब आप एक, एक सिस्टम के थ्रू, एक नॉलेज के थ्रू, एक योग के थ्रू, योग मतलब इंटीग्रेशन, आपकी नॉलेज और एंशिएंट मास्टर्स की नॉलेज को इंटीग्रेट कर पाना, जब उसके थ्रू आप ये सारे के सारे फूड्स लेते हैं तो आपकी हैबिट्स रेगुलेट होना शुरू होती है, और इसी को ZENYOGA बोलते हैं। एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है जो आपको यहाँ पूछना चाहिए कि जब हम ओवरडू करते हैं, जब हम अपने एपेटाइट्स को ज़्यादा भर देते हैं, तो मज़ा क्यों आता है?
वही परवर्टेड।
अगर आप अपनी हैबिट्स को सही तरीके से कर रहे हैं, अगर आप अपने इम्पल्सेस को ले रहे हैं लेकिन सही तरीके से, एकदम ऑप्टिमल तरीके से, ज़्यादा नहीं, तो आप केवल आई सेंटर को जगा रहे हैं। आई सेंटर बहुत सॉफ्ट सेंटर है, है इंटेलिजेंट बट है सॉफ्ट। लेकिन जब आप ओवरडू करते हैं, जब हद से ज़्यादा कोई चीज़ करते हैं, तो आप आई सेंटर के अलावा थोड़ा और नीचे घुस करके ई और एस सेंटर को भी ट्रिगर करते हैं।
और नॉर्मली अगर आप ZENYOGA के थ्रू अपने इम्पल्सेस को समझते और रिसीव करते हैं तो ई और एस सेंटर भी इन्वॉल्व होता है, लेकिन ज़रूरत जितनी है केवल उतनी ही। लेकिन ज़्यादातर लोग चूंकि उनको पता ही नहीं है अभी तक, अभी हम एवोल्यूशन के उस फेज में हैं जिसमें पूरी दुनिया अभी तक योगी नहीं बनी है, योगी अभी भी फैशन में नहीं है,
वन वन परसेंट लोग हैं।
वन परसेंट से भी कम लोग हैं। तो उन्हीं को हम ट्रेन कर रहे हैं, सिखा रहे हैं। हम चाहते हैं ना वन बिलियन योगीज होना चाहिए धरती पे। तो जो एक योगी होगा उसकी इंटेलिजेंस तो सुपर डेवलप्ड होगी, लेकिन उसकी सेक्सुअलिटी और उसकी इमोशंस भी अच्छी खासी डेवलप्ड होगी, लेकिन उसकी इंटेलिजेंस के कंट्रोल में रहेगी। फिलहाल जो सोसाइटी है हमारी, अगर आप शहर में निकल जाइए या इंटरनेट पे जाइए तो इमोशनल और सेक्सुअलिटी को ट्रिगर करने वाली दुकानें हैं बस। इसलिए अगर आप अपने हैबिट को चेंज करना चाहते हैं, आपको अपने इंटेलिजेंस को ज़्यादा ऑपरेट करना होगा और जहाँ पर भी सेक्सुअलिटी या इमोशंस हैं उसको कम प्ले करना होगा। इसलिए कृष्ण गीता में कहते हैं अर्जुन से, ओ माइटी वन, जो समझता है इस चीज़ को वो जानता है कि केवल क्वालिटीज़ और एक्शंस का एक मूवमेंट चल रहा है। मतलब एक तरफ गुण है और एक तरफ एक्टिविटी है। आपने एक फिल्म देखा और खुश हुए तो वो कुछ हो नहीं रहा है, खाली ई सेंटर ई सेंटर के इम्पल्स को एंजॉय कर रहा है। आपने एक सेक्सुअल सीन देखा और आप एक्टिवेटेड हो गए तो वो कुछ हो नहीं रहा है, एस सेंटर एस सेंटर से एक्टिवेटेड हो रहा है। इसलिए अर्जुन इन दोनों को देखो और इसके बियॉन्ड जाओ। कृष्ण कहते हैं अर्जुन ये बहुत ज़रूरी है सोचना। इसलिए मैं कह रहा था आज कि अगर आप नहीं सीख रहे हैं, SPIRITUALITY को नहीं सीख रहे हैं, ZENOGA नहीं सीख रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि आप मासूम हैं और आपके साथ कुछ नहीं होगा, आप गलत चीज़ें सीख रहे हैं। कृष्ण कहते हैं अर्जुन इस चीज़ के बारे में सोचना कि राइट एक्शन क्या है, रॉन्ग एक्शन क्या है और इन एक्शन क्या है। क्योंकि जो इन एक्शन कह रहे हो असल में इन एक्शन है नहीं, वो अपने आप में सबकॉन्शियसली एक्शन चल रहे हैं। क्योंकि जो भी नियम और कानून है, कर्मों के नियम और कानून बहुत मिस्टीरियस है। जब आप कुछ नहीं करते हैं उस समय भी बहुत कुछ हो रहा है, जब थोड़ा बहुत करते हैं तो उससे सब कुछ हो सकता है। परवर्जन हमारी ही इग्नोरेंस का, हमारी ही आलस का रिजल्ट है। इसलिए अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको ZENOGA ज्वाइन करना चाहिए, टीचर बनना चाहिए और अपने आसपास के लोगों को सिखाना चाहिए। केवल यही एक तरीका है इस धरती को नेक्स्ट फेज ऑफ एवोल्यूशन में ले जाने के लिए। हमारे और भी ढेर सारे कोर्सेज हैं, आप हमारे deep knowledge ऐप पर एक्सप्लोर कर सकते हैं। जैसे कि बिजनेस के लिए WBX है, वेंचर कैपिटलिज्म है, वीसी, इसमें आप बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और इन्वेस्टर्स कैसे सोचते हैं, कैसे बिहेव करते हैं वो देख सकते हैं। और भी बहुत से कोर्सेज हैं, आप हमारे ऐप पे चेक कर लीजिए। और ज़ेनोविले बनाने के लिए हमें इस नंबर पे सपोर्ट करिए। थैंक यू दोस्तों, गुड नाइट।